आज हम लोग आपकी कक्षा दस में अध्याय दो में एक कविता है वन पथ पर, यानी कि वन के रास्ते पर, और इसके रचयिता हैं तुलसीदास जी। इसके चौथे भाग की व्याख्या हम लोग सीखेंगे, रटेंगे नहीं बल्कि सीखेंगे। आप ध्यान दीजिएगा तो सीख लेंगे, ठीक है। बहुत ही सरल है। इसके पहले हम लोग तीन देख चुके हैं। तो सबसे पहले मैं इसमें आए हुए जितने भी शब्द हैं सबके अर्थ आपको बता दूं, तो व्याख्या आप अपने से कर लेंगे। देखिए, शीश माने होता है सिर, आपके शरीर में सबसे ऊपर हिस्सा सिर है ना, वही सिर है ये। और जटा का मतलब होता है जो बड़े बड़े बाल होते हैं सर पे, वो जटा कही जाती है। उर माने हृदय या छाती या वक्षस्थल या सीना, कई भी माने होते हैं, हम लोग कोई एक शब्द ले लेंगे। बाहु माने होती है भुजा, विशाल मतलब भारी या विशाल ही कर सकते हैं। विलोचन माने होता है आँखें, लाल वही रहेगा, तिरछी सी वही रहेगा, बदलेगा नहीं, भौहें भी वही रहेगा। तून माने होता है तरकस, जिसमें बाण रखते हैं ना, वो तरकस। और सरासन माने होता है धनुष, बाण मतलब बाण जिसको आप तीर भी कहते हैं। धरय मतलब धारण करना। तुलसीदास जी आप समझ ही रहे हैं, ये कवि ही हैं इस कविता के। वन मार्ग मतलब वन के रास्ते में, में वन के रास्ते में या जंगल के रास्ते पर। सुठ माने अच्छी तरह या भली भांति या अत्यधिक, ठीक है, तीन में कोई एक ले लेंगे। सोहय मतलब सुशोभित होना या सुंदर दिखना। सादर मतलब आदर के साथ। बारह ही बार मतलब बार बार। सुभाय मतलब स्वाभाविक रूप से। चितय माने देखते हैं, देख रहे हैं। तुम त्यों मतलब तुम्हें अर्थात सीता जी को। हमरो मतलब हम लोगों का भी। मन वही रहेगा। मोह मतलब मोहित कर रहे हैं। पूछत पूछती हैं। ग्राम वधु, ग्राम वधु का मतलब गांव की स्त्रियां, या हम ग्राम वधु भी, गांव वधु भी कह सकते हैं, तो गांव की स्त्रियां, ठीक है। सीयसो मतलब सीता जी से, कहो बताओ। सांवरे से, वो जो सांवले रंग के हैं जिसको आप लोग कभी-कभी काला कह देते हैं, तो वही सांवले से, जो सांवले रंग के हैं। हे सखी, सीता जी के लिए है सखी। रावरे मतलब आपके, को मतलब के, रावरो मतलब आप और को मतलब के हैं, ठीक है। रावरो को हैं, आपके को माने कौन, को माने कौन। तो सभी कठिन शब्द हो गए। चलिए हम लोग इसकी व्याख्या करते हैं। बहुत ही सरल है।
जब सारे शब्द आप जान गए हैं तो कठिन कुछ नहीं है। चलिए, लेकिन हम लोग थोड़ा सा इसके संदर्भ और प्रसंग की बात कर लें। तो देखिए, जब मैंने इसका पहला भाग आपको बताया था तो वहाँ पे संदर्भ की चर्चा मैंने की थी। तो मैं बार बार कहता हूँ कि जब भी कोई टीचर, चाहे वो आपके क्लास टीचर हों या यूट्यूब पर कोई आपको पढ़ा रहा हो, जब वो पहला पद्यांश पढ़ाता है तो वहाँ पे आपको वो संदर्भ बताता है और वह जो संदर्भ होता है उस पाठ की पूरी कविता के लिए, पूरे पद्यांश के लिए होता है। तो आप पहले भाग से आप जो है संदर्भ देख लेंगे। प्रसंग बार बार बदलता है और मैं प्रसंग के बारे में भी आपको बार बार बताता हूँ कि प्रसंग भी रटने की चीज़ नहीं है, प्रसंग भी समझने की चीज़ है। देखिए, इसमें अभी मैं व्याख्या करके आपको बताऊंगा कि क्या चीज़ है, ठीक है। तो जो चीज़ इसमें बताई जाती है वही चीज़ का एक छोटा सा हिस्सा हम प्रसंग बना लेते हैं, ठीक है। तो चलिए, आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में श्री रामचंद्र जी की सुंदरता को देखकर गांव की स्त्रियां सीता जी से जानना चाहती हैं कि ये जो सांवले रंग के हैं ये आपके कौन हैं, और आपका जो प्रसंग है वो पूरा हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब व्याख्या की बात कर लें। तो चलिए व्याख्या आप हेडिंग डालेंगे और पहले अपनी तरफ से लिखेंगे। देखिए, हर काव्य की शुरुआत इसी तरह से होती है, पहले थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ते हैं। आप अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी कहते हैं, जब श्री रामचंद्र जी, सीता जी और लक्ष्मण जी वन के रास्ते पर एक गांव से होकर गुजरते हैं तो उस गांव की स्त्रियां सीता जी से पूछती हैं। उस गांव की स्त्रियां सीता जी से पूछती हैं। इतना अपने से जुड़े। अब आ जाइए काव्य पर। सीता जी से पूछती हैं, जिनके सिर पर जटा है, जिनके जिनका हृदय या वक्षस्थल, कोई एक ले लीजिए, जिनका हृदय और भुजाएं विशाल हैं, जिनकी आंखें लाल हैं और जिनकी भौहें तिरछी हैं, जिन्होंने अपने से जुड़े, जिन्होंने तरकस, धनुष और बाण धारण किए हुए हुए हैं, बाण धारण किए हुए हैं। तुलसीदास जी कहते हैं, जो वन के रास्ते में या वन के मार्ग में भी भली भांति सुशोभित हो रहे हैं या भली भांति सुंदर लग रहे हैं या अच्छी तरह से सुंदर लग रहे हैं, कोई एक ले लीजिए, ठीक है, भली भांति सुशोभित हो रहे हैं और जो अपने जुड़े और जो आदर के साथ बार बार स्वाभाविक रूप से तुम्हें देख रहे हैं और और अपने जोड़िए, और हमारा भी या हमारे भी मन को मोहित कर रहे हैं।
गांव की स्त्रियां सीता जी से पूछती हैं, हे सखी हमें बताओ वो जो सांवले रंग से हैं आपके कौन हैं? और आपकी व्याख्या पूरी हो जाती है। तो बहुत ही सरल है। चलिए एक बार मैं बहुत जल्दी से बताऊं, लेकिन इसको फिर से एक बार मैं मौखिक रूप से आपको बता देता हूं, फिर बताता हूं, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए इसमें क्या है कि श्री रामचंद्र जी जब वन के लिए जाते हैं सीता जी के साथ और लक्ष्मण जी के साथ, तो गांव की स्त्रियां उनके उनको देखती हैं कि उनके उनके सिर पर जटाएं सुशोभित हो रही हैं, उनका वक्षस्थल, उनके हाथ बड़े मतलब बाहु मजबूत है, उनकी लाल आंखें हैं, उनकी भौहें तिरछी हैं और वो धनुष बाण और तरकस धारण किए हुए हैं। तुलसीदास जी कहते हैं कि वो वन के रास्ते पर हैं, जोगी की तरह हैं, उनके पास कोई गहना कुछ भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो लोग बहुत सुंदर दिख रहे हैं। और जो रामचंद्र जी हैं वो बार बार सीता जी को देख रहे हैं। गांव की स्त्रियाँ कहती हैं कि वो हमारा भी मन मोह रहे हैं और वो सीता जी से पूछती हैं कि सखी ये जो सांवले रंग से आपके साथ जा रहे हैं ये आपके कौन हैं? तो देखिए यहाँ पर कवि की सुंदरता देखिए, वो बोल के सखी, वो जो गांव की स्त्रियां बोल के नहीं पूछ रही हैं कि सीता जी आपके साथ जो हैं वो कौन है, वो बोल नहीं रही हैं, वो इशारे से पूछ रही हैं, आंख मटका के पूछ रही हैं कौन है। और अगले भाग में हम लोग देखेंगे कि सीता जी बहुत ही सुंदर ढंग से बिना बोले उनको जवाब भी दे देती हैं और बता देती हैं कि ये मेरे पति हैं। ठीक है, ये चीज़ है इस पद्यांश में। चलिए एक बार मैं फिर से बता देता हूँ। पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे। प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी कहते हैं, जब श्री रामचंद्र जी, सीता जी और लक्ष्मण जी वन के रास्ते पर एक गांव से होकर के गुजरते हैं या गांव से होकर गुजरते हैं, तो उस गांव की स्त्रियां सीता जी से पूछती हैं, जिनके सिर पर जटाएं हैं, जिनका हृदय और भुजाएं विशाल हैं, जिनकी लाल लाल आंखें हैं, जिनकी भौहें तिरछी सी हैं, जिन्होंने तरकस, धनुष और बाण धारण कर रखा है। तुलसीदास जी कहते हैं जो वन के रास्ते में भी अत्यंत सुशोभित हो रहे हैं और आदर के साथ बार बार स्वाभाविक रूप से तुम्हें देख रहे हैं और हमारे मन को भी मोहित कर रहे हैं। गांव की स्त्रियां सीता जी से पूछती हैं, हे सखी हमें बताओ, कहो बताओ, हे सखी हमें बताओ, ये जो सांवले रंग से हैं ये आपके कौन हैं, ये आपके कौन हैं? और आपका आपकी जो व्याख्या है वो पूरी हो हो गई। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आई होगी। कल इसके हम लोग पांचवें भाग को देखेंगे।